हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से LearnWay चैनल पर, जिसमें आज हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं एयरफोर्स का ऑनलाइन एग्ज़ाम, जो कि सभी के लिए आपके लिए इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है और खुशखबरी की बात है। तो इस टेस्ट में क्या होगा, ये टेस्ट आप लोगों का आपके मोबाइल पर ही होगा, जो कि LearnWay online test app है उसमें नहीं होगा ये। और जो टेस्ट होगा वो फ्री होगा और इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होगी। और जो कमी अभी तक रही है LearnWay online test application में, वो कमियां आपको यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेंगी। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, और जो एग्ज़ाम होगा वह कल सुबह टेन ए एम पे होगा। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो हम रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस आपको बता देते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी। तो जो एग्ज़ाम होगा वो टुमारो होगा टेन ए एम पर, और जो टेस्ट है वह आपका होगा फ्री टेस्ट, यानी कि कोई भी पैसे आपको देने नहीं है उसके लिए, तो फ्री में होगा। और आपको सिर्फ क्या करना है, उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है, और रजिस्ट्रेशन आज से ही कर सकते हैं आप लोग सुबह के दस बजे तक ही। और एक चीज़ है इसमें, अगर आप लोग लेट हो जाते हो किसी भी पर्पज़ से तो आप उसे दोबारा नहीं दे पाओगे। तो आपको टेन ए एम से पहले ही, पाँच मिनट पहले ही आपको पहुंच जाना होगा LearnWay की वेबसाइट पर। तो वहाँ जाकर आप लोग उस एग्ज़ाम को दे सकते हो। अगर आप लोग लेट हो जाते हो तो आपके हाथ से ये एग्ज़ाम निकल जाएगा। तो इस खुशखबरी के लिए प्लीज़ वीडियो को जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो अब हम आपको लेकर चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, जहां आपको बताएंगे किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है। तो जैसे आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी, तो हम आपको बता देते हैं जिन लोगों को नहीं पता है डिस्क्रिप्शन क्या होता है। जैसे कि यही हमारी एक वीडियो है, तो जैसे ही आप लोग इसके ऊपर टाइटल के ऊपर टैप करोगे तो एक बॉक्स सा ओपन हो जाएगा और इस बॉक्स में आपको लिंक दी जाएगी। तो उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप लोग LearnWay की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। तो आपको क्लिक करके जाना है और यहाँ से हम लोग सर्च कर लेते हैं try LearnWay dot com, ठीक है। तो जैसे आप लोग इसे सर्च करोगे तो आप लोग LearnWay वेबसाइट पर पहुंच जाओगे और यहाँ आकर आपको क्या करना होगा, सिंपल रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, गेट रजिस्टर पर क्लिक कीजिए, या आप लोग यहाँ से ऑनलाइन एग्जाम पर आइए। तो यहाँ पर आकर आपको क्या करना होगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से रजिस्ट्रेशन पे पहुँचना है और अभी आपको जो लिंक दी जा रही है वहाँ से आप लोग डायरेक्ट इसी पेज पर पहुँचोगे। तो यहाँ पर आकर आपको अपना नाम डालना है और यहाँ पर आकर आपको अपना फ़ोन नंबर डालना होगा और यहाँ पर फादर्स नेम, और अगर आपके पास फ़ोटो है तो आप लोग फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हो, जो जो कि आपको एग्जाम के दौरान शो होगी, तो फ़ोटो भी आप लोग अपलोड कर सकते हो। अब यहाँ पर बात आती है लॉगिन ईमेल की, तो यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी। तो जैसे कि हम एग्जांपल के लिए एक ईमेल आईडी डाल देते हैं और ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यूज़र नेम डालना होगा। तो यूज़र नेम आप लोग कुछ भी रख सकते हो जो आपको आसानी से याद रहे। तो जैसे कि हम दुष्यंत अग्रवाल रख देते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको register and proceed to next step करना होगा। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा।
और अगर इस टाइप से कुछ एरर दिखाता तो आपको एक बार रिफ्रेश कर लेना है। तो ये देखिए आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको एक मेल आएगा और यहाँ पर आपको अपकमिंग एग्जाम के लिए सिलेक्ट करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आ जाएगा air force X and Y group English test one. तो ये इंग्लिश टेस्ट वन है और इसको सिलेक्ट कीजिए और ओके पे क्लिक कीजिए तो आपका ये एग्जाम सेलेक्ट हो चुका है। जीरो सिलेक्टेड दिखा रहा है लेकिन ये आपका एग्जाम सेलेक्ट हो चुका है और आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना है और ये देखिए ग्रीन कलर में आपको दिखा रहा है आप रजिस्टर्ड हो चुके हो। ठीक है, तो ये आप, आप लोग इस तरीके से दिखाएगा योर अपकमिंग एग्ज़ाम है। और जैसे ही आपको पता है ये टेन ए एम पे होने वाला है कल सुबह, तो यहाँ पर आपको एक लिंक दे दी जाएगी व्यू ऑनलाइन पोर्टल एग्ज़ाम। तो वहाँ पर जब आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम पर पहुँच जाओगे, जो कि किस तरीके से दिखेगा। अगर आप लोग नहीं पहुँच पाते तो डायरेक्ट ऑनलाइन एग्ज़ाम पर क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आप लोग पहुँच जाओगे। तो अभी नो रिकॉर्ड फाउंड हो रहा है क्योंकि अभी कोई एग्ज़ाम नहीं हुआ है। ठीक है, तो ये तो था मोबाइल का स्टेप। इस तरीके से आप लोग इसको रजिस्टर कर सकते हो और सब कुछ फ्री है। और अब हम लोग लेके चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। आपको कंप्यूटर पर अगर देना है तो किस तरीके से आप लोग दोगे, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर फिर से आ जाना है और रजिस्ट्रेशन की लिंक पर आप लोग पहुँचोगे डायरेक्ट। यहाँ पर आपको अपना नेम एंटर करना है, जैसे कि हम एक और अदर नेम ले लेते हैं और यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर डालना होगा और फ़ोटो है आपके पास तो फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। लॉगिन ईमेल आईडी डालिए और यहाँ पर आप लोग अपना यूज़र नेम डाल सकते हैं जो कि आपको याद रहे, और password and register and proceed to next step कीजिए। और यहाँ पर आप लोग अपना पासवर्ड को सेव कर लीजिए। देखिए इस तरीके से कुछ एरर अगर आपको दिखाता है तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल सा रिफ्रेश करना है, आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको सिंपल सा जो आपको एग्ज़ाम दिखाया जा रहा है सिलेक्ट एग्ज़ाम, इस पर क्लिक कीजिए और रजिस्टर पर क्लिक कर दीजिए। तो आप लोग इस एग्ज़ाम के लिए रजिस्टर हो चुके हो। ये आपको दिखा रहा है रजिस्टर फॉर अपकमिंग एग्ज़ाम। तो यहाँ पर आपकी एक लिंक आ जाएगी जिसके थ्रू आप लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम पर पहुँच जाओगे और आपको यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी शो कर रहा है। तो आप लोग इसका रजिस्ट्रेशन नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और जैसे ही टेन ए एम हो जाएंगे तो आपको ऑनगोइंग एग्ज़ाम में आना होगा, या आप लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम पर क्लिक करोगे तो डायरेक्ट एग्ज़ाम के अंदर एंटर कर जाओगे। क्लियर है। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप लोग हमारी जो मेल आईडी दे रखी है support at the rate try LearnWay dot com, यहाँ पर आप लोग मेल कर सकते हो। और कंप्यूटर में भी दिखा देते हैं जो लिंक इन डिस्क्रिप्शन है वो क्या होती है। जैसे कि ये वीडियो है, यहाँ पर शो मोर पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको लिंक मिल जाएंगे।
और इस एग्ज़ाम में आपकी नेगेटिव मार्किंग भी है। आपको कुछ ध्यान रखना है, वो ये है कि आपको पेन और पेपर साथ में लेके बैठना है। अगर आप लोग एक मिनट भी लेट हो जाते हो तो आपको एग्ज़ाम में एक मिनट कम मिलेगा। और सेकंड पॉइंट, आप दूसरे टैब पर बिल्कुल मत जाइएगा। अगर आप लोग ऐसा करते हो तो आपका एग्ज़ाम सस्पेंड हो जाएगा। और इस एग्ज़ाम की कट ऑफ रहेगी ट्वेल्व। जैसे कि आप सभी को पता है इंग्लिश का एग्ज़ाम ट्वेंटी नंबर का होता है, तो ट्वेल्व की यहाँ पर हमने कट ऑफ सेट की है। तो ट्वेल्व से ऊपर जिनके भी नंबर आएंगे वो लोग पास होंगे। नेगेटिव मार्किंग रहेगी पॉइंट टू फाइव, जैसे कि आपके एयरफोर्स के एग्जाम में रहती है। और टोटल ट्वेंटी मिनट रहेंगे। तो अभी जाइए और रजिस्टर कीजिए और अपने दोस्तों को भी रजिस्टर कराइए। आपको सिंपल सा क्या करना है LearnWay के लिए, आपको इस लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, इस वीडियो को शेयर करना है और इस वीडियो को लाइक करना है। और अगर अभी तक आप लोगों ने LearnWay चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मिलते हैं after exam, best of luck. आप लोगों का एग्जाम काफ़ी बढ़िया रहेगा। और जो न्यू यूजर्स हैं, जैसे कि जिनको पता नहीं है एग्जाम कैसे होता है, तो, तो उनको इस एग्जाम को देने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा किस तरीके से एग्जाम होता है। सेम पैटर्न है, आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन को सेव कर सकते हो, रेस्पॉन्स क्लियर भी कर सकते हो, जो भी है सब कुछ आपको वहाँ पर दे रखा है, इंस्ट्रक्शन भी है। आई होप आप सभी उस एग्जाम को एंजॉय करोगे। तो जाइए अभी रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिए और रजिस्टर कीजिए। Thank you.